Hello friends and welcome back to Study GS with Shivam. So today's video will be very useful for all of the students who are writing their Uttarakhand PCS mains examination. क्योंकि आज हम इस वीडियो में ये बात करने वाले हैं कि उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन ने वो कौन सी गाइडलाइंस अपने नोटिफिकेशन में पब्लिश की थी जिसके द्वारा उन्होंने बताया था कि नेगेटिव मार्किंग की गाइडलाइंस जो है आप लोगों को अच्छे से देखनी है, किस बेसिस पे वो नेगेटिव मार्किंग करते हैं अपने मेंस आंसर राइटिंग मेंस की जो है कॉपी चेक करते वक्त। सो ये सारी गाइडलाइंस आज हम इस वीडियो में देखेंगे। एंड ये वीडियो का बनाने का एक पर्पस ये भी है कि क्योंकि आप लोग आजकल अपनी आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कर रहे होंगे, सो प्लीज़ आप लोगों को ये गाइडलाइंस बहुत ध्यान से देखनी है एंड आपको अवॉइड करना है जो भी चीज़ इसमें लिखा है जिसकी वजह से आपको पेनल्टी या फिर नेगेटिव मार्किंग लग सकती है, इस चीज़ को जो है आपको ध्यान से देखना है and you have to make sure कि आप ये गलतियां अपने आंसर राइटिंग करते वक्त जो है नहीं कर रहे हो, सो that आप इस नेगेटिव मार्किंग से बच सको। सो ये आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। So let's begin. And before starting my video, जितने भी स्टूडेंट्स uttarakhand pcs का अपर मेंस लिख रहे हैं और वो अभी भी आंसर राइटिंग के लिए कोई टेस्ट सीरीज को सर्च कर रहे हैं, सो मैं अपने चैनल पे जो है काफ़ी टाइम से हमारे चल रही है बैच टू हमारा जो है इक्कीस अगस्त से जो है स्टार्ट हुआ है। ये 14 टेस्ट है इसके अंदर, तो जिसको भी आंसर राइटिंग के लिए टेस्ट सीरीज जो है लगानी है वो हमारे स्टडी जीएस विद शिवम का जो मेंस टेस्ट टेस्ट सीरीज है वो जो है एनरोल कर सकता है। ये कुछ डेट शीट है और इसके बाद भी जो है अब हम जो है स्टूडेंट्स को ले रहे हैं और जितने भी आपके टेस्ट हो चुके हैं उसको आपको मौका दिया जाएगा, आपको टेस्ट लिखने का टाइम दिया जाएगा। तो ये कुछ शेड्यूल है। आपको अगर एनरोल कराना है तो आपको व्हाट्सएप पे जो है मैसेज करना पड़ेगा eight seven four two nine three zero one six four, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। इस पर जो है आपको मैसेज करना है और आपको जो है वहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज की डिटेल्स और आप एनरोल वहाँ पे करा सकते हो। साथ ही साथ अगर आप मैथ्स और हिंदी का जो है क्रैश कोर्स देखना चाह रहे हो अपर पीसीएस के लिए, वो भी हमारे पास अवेलेबल, तो इन दोनों सब्जेक्ट्स के लिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये दो सब्जेक्ट में काफ़ी डिफिकल्टी फेस कर रहे हैं, सो इसके लिए हमारे पास क्रैश कोर्स है मैथ्स के लिए और हिंदी के लिए। ये क्रैश कोर्स जो है स्पेशली जो है उत्तराखंड अपर pcs mains के लिए ही है, तो इसके लिए भी आपको जो है आपको इस नंबर पे कांटेक्ट करना है। इन दोनों को, इन दोनों क्लासेस की जो है आपको डेमो क्लास अवेलेबल हो जाएगी। सो आपको डेमो क्लास भी लेनी है तो भी आपको इस नंबर पर जो है व्हाट्सएप करना पड़ेगा। एंड नेक्स्ट, मैंने अपने लास्ट कुछ वीडियोस में बोला था कि उत्तराखंड इकोनॉमिक सर्वे बजट लेक्चर जो है रिलीज होगा, लेकिन उसके लिए मैंने एक कंडीशन रखी थी, that is मेरा जो है सब्सक्राइबर का जो मार्क है वो 3000 जब भी हो जाएगा मैं आपको इकोनॉमिक सर्वे एंड बजट का जो है वीडियो जो है रिलीज कर दूंगा। मेरे पास बना हुआ है एग्जैक्टली सब कुछ जो है, everything is ready, I just need to publish it. तो आप लोग जो भी मेरा चैनल देख रहे हैं और आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो please help me reach that mark और आपको सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को सो that आपको ये कंटेंट जो है अवेलेबल हो पाए ओनली फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, सो ये आपको मेक श्योर करना है। So let's begin our class for today. जो भी आज हमने जो है डिस्कस करना है, गाइडलाइंस हम देख लेते हैं कि गाइडलाइंस जो है क्या है।
तो पहला जो चीज़ है, पहली जो है Negative Marking के लिए क्या है कि पेंसिल से लिखे गए उत्तर, यानी जो भी आप, अगर आप पेंसिल का प्रयोग कर रहे हो, पेंसिल का जो है उससे जो है आपकी मार्किंग नहीं होगी, तो पेंसिल आपको अवॉइड करनी है, पहली चीज़ ये। मिश्रित भाषा यानी अगर आप मिक्स्ड लैंग्वेज लिख रहे हो, यानी अगर आपने जो है अपनी लैंग्वेज का जो मीडियम है वो इंग्लिश रखा है और बाद में आप हिंदी यूज करने लग जाते हो, तो उसके लिए भी जो है आपका फाइव परसेंट जो है आपके जो अंक है उसको जो है डिडक्ट कर लिया जाएगा। एक ये चीज कि आपको मिक्स, मिक्स लैंग्वेज यानी मिक्स हिंदी इंग्लिश या फिर कोई और लैंग्वेज जो यूज नहीं करनी है, जो आपका मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है जो आपने चूज किया है वो ही लिखना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने इंग्लिश चूज किया है तो आपको थ्रू आउट द पेपर आपको इंग्लिश लैंग्वेज ही यूज करनी है और दूसरी लैंग्वेज आपको यूज नहीं करनी। थर्ड चीज ये है कि प्रश्न संख्या ना लिखने, यानी अगर आप जो है क्वेश्चन नंबर सही से नहीं लिखते हो तो उस पर जो है आपको एक अंक का जो है Negative Marking होगी, एक मार्क्स आपको कट जाएगा। अगर आप सेक्शन गलत लिखते हो या फिर आप लिखते ही नहीं हो तो आपको आधा मार्क्स जो है डिडक्ट हो जाएगा। या फिर आप सब सेक्शन जो है अगर नहीं लिखते हो, जो कि सब सेक्शन आपका पेपर सेवन, पेपर सेवन एथिक्स और मैथ्स के अंदर आपको सब सेक्शन मिलेंगे, अगर आप वो नहीं लिखते या फिर गलत लिखते हो तो आपको वन बाई फोर्थ यानी पॉइंट टू फाइव मार्क्स की जो है वहाँ पे डिडक्शन हो जाएगी। तो आपको question number, section, sub section बहुत सही से बहुत अच्छे से लिखना है, सो that आपका Negative Marking जो है आप अवॉइड कर सको। फोर पॉइंट है कि प्रश्न उत्तर पुस्तिका में जो भी आप इररिलेवेंट अगर आप चीज लिखोगे, फॉर एग्जांपल धार्मिक चेंज, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं पेपर स्टार्ट करने से पहले ये, ये मार्क जो है स्टार्ट करेंगे, ओम बना देंगे, तो ये सब चीजें नहीं चलेगी, इररिलेवेंट चीजें नहीं चलेगी। अगर आप ये सब कर, कर रहे हो अपने आंसर शीट्स में तो आपको जो है Negative Marking मिलेगी, दो नंबर जो है आपके कट जाएंगे, तो ये भी आपको नहीं करना है, ठीक है। सॉरी, ये आपको एक नंबर कटेगा इस चीज के लिए, दो नंबर किसी चीज और के लिए था, यानी आपको धार्मिक चेन या फिर कुछ भी इरेलीवेंट चीज आप लिखते हो तो उसके लिए आपको एक अंक की जो है कटौती की जाएगी। उसके बाद फिफ्थ पॉइंट बोलता है कि प्रश्न उत्तर पुस्तिका में निर्धारित स्थान के अतिरिक्त अन्य स्थान पर, यानी आपको जो है आपका जो रोल नंबर है जहां पे मेंशन करना है आपको सिर्फ वहीं मेंशन करना है, रोल नंबर कहीं और आप मेंशन करोगे, ठीक है, उसके लिए आपको दो मार्क्स की जो है कटौती की जाएगी। कहने का मतलब यह है, कंक्लूजन यह है कि आपको जहां पे पूछा जाए वहीं पे आपको रोल नंबर लिखना है, उसके अलावा कहीं नहीं लिखना। सिक्स पॉइंट है कि प्रश्न उत्तर पुस्तिका में नाम और अनुपनाद दोनों एक साथ या एक, मतलब कहने का मतलब यह है कि आप अपना नाम और रोल नंबर अगेन जहां पूछा गया है वहीं पे लिखना है और बार-बार रिपीट नहीं करना है, बार-बार रिपीट नहीं करना है। और अगर आप रिपीट करते हो तो उसके लिए आपको थ्री मार्क्स की जो है पेनल्टी लगी जाएगी, तो आपको तीन मार्क्स आपके कट कर दिए जाएंगे। नेक्स्ट इज प्रश्न उत्तर पुस्तिका में जो है इररिलेवेंट बात अगेन, क्योंकि काफी बार देखा गया है कि बच्चे जो है अपना जो है एक तरह से करप्ट करने की प्रैक्टिस करते हैं टीचर को कि आप प्लीज मेरे आंसर को जो है, अ, मेरे, मेरे को अच्छी मार्किंग दे दो, मैं आपको इतने पैसे दे दूंगा। तो इस तरह की अगर बातें अगर आपने आंसर शीट में लिखते हो तो आपको जो है फोर मार्क्स की जो है कटौती की जाएगी, यानी इररिलेवेंट थी चीज अगेन जो प्रश्न में पूछा गया है आपको सिर्फ उसी से रिलेटेड चीजें लिखनी है, आपको कोई कहानी नहीं लिखनी, कोई बॉलीवुड की मूवी जो है वहां पे आपको नहीं लिख के आनी। कहने का मतलब जो आपसे पूछा जा रहा है सिर्फ वही आपको, आ, आपको लिखना है, इसके अलावा कुछ भी अगर आप लिखते हो तो आपको Negative Marking की जाएगी। उसके बाद अगेन एग्जामिनर से अपील करना, अनुरोध करना, ये सब आपको नहीं करना है। अगेन इसके लिए दो मार्क्स की कटौती आपको की जाएगी, तो ये भी आपको अवॉइड करना है, ये सब नहीं करना है। उसके बाद अगर आप सारी चीज़ें लिखते हो, अपील कर रहे हो, जो है आप इरेलीवेंट मार्क्स बना रहे हो, साइंस बना रहे हो, ये सब अगर आप करते हो तो आपकी फाइव मार्क्स की कटौती की जाएगी। यानी मतलब इन टोटल आप ये जो है चिन्स बना रहे हो, ओम का ये सब कर रहे हो और आप उसके बाद अपील कर रहे हो एग्जामिनर से कि प्लीज़ मेरे को अच्छे मार्क्स दो, मैं ये मेरी कंडीशन ये है, मतलब अपने आप अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं देनी। कहने का मतलब कोई अपील नहीं करनी, कोई साइन नहीं बनाने, कुछ नहीं करना। अगर आप करोगे तो आपकी नेगेटिव मार्किंग जो है हो जाएगी। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब अपनी लेटर राइटिंग आप करोगे तो वहाँ पे अपने किसी भी प्रकार की अपना रियल नेम, अपना रियल एड्रेस कहीं वहाँ पे डिस्क्लोज नहीं करना। और जहाँ पे आपसे पूछा जाए वहाँ पे आपको एक्स वाई जेड या फिर ए बी सी करके जो है आपको अपना नाम और एड्रेस जो है इसके फॉर्मेट में लिखना है। आपको कहने का मतलब पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको नहीं देनी। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरा नाम शिवम है तो मैं अपना जो है लेटर के नीचे जो है फ्रॉम शिवम नहीं लिखूंगा, ठीक है, तो मैं वहां पे एक्स वाई जेड ये जो है लिखूंगा और अपना एड्रेस भी ए बी सी करके लिख दूंगा, ठीक है। तो ये आपको मेक श्योर करना है कि आप अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन बाय मिस्टेक, बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, वो चाहते तो नहीं है लेकिन बाय मिस्टेक वो जो है ये कर देते हैं। तो ये चीज़ आपको स्टार्टिंग अभी आपने आप, आप प्रैक्टिस कर रहे हो, आप इस चीज़ में अभी लेटर राइटिंग जब आप करोगे तो यहीं से आपको जो है बिल्ड करके चलना है, सो that आप वहां पे जाके अवॉइड कर सको। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और आपको आंसर लिखते वक्त बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, रेड पेंसिल ले जाते हैं और रेड पेन से लिखना शुरू कर देते हैं अपने आंसर, मतलब अपने कुछ डायग्राम जो है, फॉर एग्जांपल इंडिया का मैप अगर वो बना रहे हैं तो रेड पेन से बना देंगे, या फिर कुछ और भी डायग्राम उन्होंने बनाना है तो वो कलरफुल पेन लेके जाएंगे और अपने आंसर को जो है एक अलग बनाने के लिए कलर्स का यूज करेंगे। सो आपको कलर्स का यूज नहीं करना है। जो गाइडलाइंस है, गाइडलाइंस क्या कह रही है, सिर्फ आपको ब्लू और रेड पेन ही यूज कर, करना है, यानी उत्तर लिखने में नीली अथवा काली स्याही यानी ब्लैक पेन और सिर्फ और सिर्फ ब्लू पेन, ये दो पेन के अलावा आपको कोई और पेन यूज नहीं करना है। अगर आप करोगे तो आपके दो मार्क्स जो है कट कर दिए जाएंगे। सो ये सारी गाइडलाइंस जो है उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन ने जब अपना नोटिफिकेशन निकाला था वहां पे स्पेशली मेंशन किया था कि जब आप मेन से अपना एग्जाम लिख रहे हो, सो आजकल आप अपनी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर रहे होंगे, so I thought to make a video on this. ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, काफ़ी सारी चीज़ें जो है आपको पता लगी होंगी आई होप. और uh, आप इसी तरह से वीडियो चाहते हैं तो please like this video and आपको सब्सक्राइब करना है चैनल। नेक्स्ट वीडियो जो है मैं लेके आने वाला हूं अपने चैनल पे, and that will be about Uttarakhand history. Uttarakhand history वैसे मैंने अपने चैनल पे पूरी पढ़ाई हुई है, आप वहाँ पे आप मेरे चैनल पे जाके आप देख सकते हो। एंशिएंट मिडिवल मॉडल तीनों जो है मैंने इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए पढ़ा रखा है। बट कुछ सेक्शन ऐसा है, एक पार्ट ऐसा है जो मेरे को लग रहा है कि मेंस के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, बिकॉज जब वो प्रीलिम्स एग्जाम हमारा था तब मैंने वो पढ़ाया था। तो जो मेंस एग्जामिनेशन के लिए अलग से इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आपके लिए अलग से लेके आ रहा हूँ। सो वो आपका इस, इस, इस वीक जो है मैं आपके लिए वो लेक्चर्स जो है अपलोड कर दूंगा।
That will be again free of cost and ये मैं अपने चैनल पे कर दूंगा। तो आपको अगर वो वो सारी चीज़ें जो है आपको देखनी है तो please make sure that you are hitting that subscribe button and also don't forget to press that bell icon कि जब भी मैं वीडियो बना दूंगा और आपको अपलोड कर दूंगा तो आपको पता लग जाए जल्दी जल्दी और आप वो जो है वीडियो देख पाओ। So let's close this video and I hope आपकी आंसर राइटिंग बहुत अच्छी चल रही होगी। एग्जाम में लेकर थोड़ी सी अनिश्चितताएं जो है चल रही हैं हमारा कि एग्जाम होगा ही नहीं होगा, इसके लिए अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। वुमेन रिजर्वेशन वाला जो इशू चल रहा है, बहुत कुछ चल रहा है अभी, लेकिन अभी जो है आप अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान दो, अपनी प्रिपरेशन जो है अपनी कंटिन्यू रखो और एग्जाम जो है थर्टीन अक्टूबर से ही होने वाला है। आप इसको जो है चीज़ को माइंड में रख के जो अपनी पढ़ाई करो। पोस्टपोन अगर होगा तो देखेंगे, नहीं होगा तो देखेंगे, लेकिन अभी जो है कुछ ऑफिशियल नहीं आया है, सो प्लीज़ मेक श्योर आप अपनी पढ़ाई से जो है भटक नहीं रहे हैं। So that's it for today and uh, see you in the next video. Bye bye.